हलो दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर दीपर केड़ेकर है मैं महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं अपका फिर इस एक बार स्वागत है लोग मेरे पास में आते हैं और पूछते रहते हैं कि मुझे येश मिलता नहीं है और वो देखते रहते हैं पूछते रहते हैं कि उसके जिम्मेदार कोन है किसकी जवाबदरी है किसकी जम्मारी है आपको यह दी अच्छा जीवन जीने का है अच्छे क्वालिटी का उच्छे प्रति का जीवन जीने का है सक्सेसफूल जीवन जीने का है तो उसकी जवाबदरी आपको लेनी पड़ेगी वो जीवन की लोग क्या करते हैं कि लोग बोल पर चलने रहा है यदि आपको आपका जीवन जिना है अच्छी तरह से जिना है तो एक और एक ही वेक्ति जवाबदार है और वो है आप मैं बोल रहा हूं वो सकते नहीं है आप सोच सकते हैं मगर मैं जैसा बोल रहा हूं जैसा आप देख सकते होंगे देख के सोच सकते होंगे तो जिन्दगे में आपको येश मिलेगा देखो कहां भी आपको जैसा मन जैसा होता नहीं है यहां काह भी ऐसफ़नता मिलती है तो लोग क्या करते लोगों को दोस्स देना चालू करते हैं माःबाप को दोस्ड Sansky कि बॉकमार्केट है इस अलग अलग उलग नहीं है आएसे ना कही ना कि दोच देते रहेंगे जब हम उंगली लोगों के पास में करते है न कि वो जिम्मेदार है वो जबाबदार है तो तीन उंगले अपने तरफ है एक आदमी रास्ते के लाइट के नीचे स्ट्रीट लैम के नीचे चावी खोज रहा था दूसरा लेक्ती उसका दोस्त वहां से जा रहा था तो इसको चावी खोजते वे जब देखा तो उसको पूछा क्या करा बोले मैं चावी खोज रहा हूं वो भी उसको सपोर्ट करने के लिए नीचे जुक के गुटने टेक के चावी खोश रहा एक घंड़ा होने के बाद में भी उनको चावी मिली नहीं जब दूसरे ने पहले को पूछा पूछा कि एक घंड़े से हम चावी धून रहे है चावी कहां गुमी हुए तो चावी मेरे घर में गुमी हुई गर में चावी गुमी है तो यहां क्यों धून रहा है यहां अच्छा प्रकाश है यहां अच्छा लाइट है करके यहां धून रहा हूँ तो चावी जहां गुम गई है जहां आपने खो दी है वहाँ चावी धुनना पड़ता है जहां लाइट है वहाँ धुनना नहीं पड़ता तो असामाने जीवन दी जिना है तो चावी कहां गुमी है चावी यहां गुमी हुई है अपने दिमाग में गुमी है यहां धुन्डो कि मेरा क्या दोसुरे मेरी क्या जिम्मेवारी मैं नहीं ले रहा हूं वहां जो धुन्ने केती भी अपने उपने दिखेंगा ना एक मेरी परिचिस्ष्री मेरे पास में काउंसिलिंग के लिए आई उसने पहले पती से घटर स्पुट लिया था डाइवर्स लिया तलाक लिया मुले नहीं पती जवाबदार मैं उसके लिए वह बराबर ठीक व्यवार नहीं करता सासुमा ठीक व्यवार नहीं करती इसके लिए मैंने उनको छोड़ दिया दूसरी शादी किया तो वहां पती शराब पी रहा है और वहां पैसे के लिए बहुत मतलब वांदे है एकॉनमि बलाप तीसरे जादी किया, तीसरे है तो बोले मां का तStar अग मतलब का देवर है उसकी पतनी वो लोग ठीक नहीं है उसके ननन जो है वो भी ठीक नहीं है और बहुत तकलीब देते हैं और घरका वातावरण ठीक नहीं है घर अच्छा नहीं लगता इसलिए भी वो तीसरा ले ने के लिए तैयर थी कि जो मेरे पास में मैंने उसको पूछा कि यह तिनों में common कोन है तिनों में common तो यह है बाकी तो सब लग अलग अलग बदल रहे है देखना कहां पड़ेगा वहां नहीं यहां देखना पड़ेगा common विक्टिम हो तो आपको दो सवाल पूछने में शिकायत कर रहे हो ति आप दोस्ट दे रहे हो शिकायत कर रहे है इसका मतलब उंगली आपकी बहार है उंगली यहां होना चीए लोग क्या बोलते हैं नहीं पती पत्नी में जब जखड़ा होता है या कुछ भी हो जाता है कोई problem आता है लोग बोलते हैं पच्चास प्रत प्रतिशत दिम्मेवारी लेने को तैयार है क्या तो यह ठीक से चलेगी ने तो आच से एक प्रण कर लो कि लाइफ में जो भी कुछ हो रहा है जो भी कुछ हुआ है जो भी कुछ होने वारा है उसके लिए 109 जवाबदरी मेरी है और चाभी यहां ओगमी हुई है यहां problem है क क्योंकि जीवन में एक ही वेक्ति को मैं बदल सकता हूं और वेक्ति है मैं खुद तो बाकी जहां बातावरण में मार्केट में इदर उदर उंगलियां करने में कोई मतलब नहीं है और जब जम्मेवारी लेंगे वहां खड़े रहेंगे दिमाग का तनावी खतम हो जाएगा चिड़चिड खतम हो जाएगे इलिटैविलिट ने रहेगे चिड़चिड़ापन ने रहेगा लोगों संबंद ठीक रहेंगे डिप्रेशन शुटकारा मिलेगा और मन शांद रहेगा लोग किसी भी तरह की मानसिक बीमारी भी नहीं आएगे आपको मन शांद रहेगा खु मन शांद रहेगा तो सब कुछ शांद है आपके आसवास में कोई बीमारी मानसिक बीमारी आएंगी भी नहीं तो आज से चालू करो जबाबदरी लाइफ के आप लो आपको ये वीडियो अच्छा लगा जरू सब्सक्राइब करो उसके बाद में जो घंटी आती है उसके उ पर फेस्बूक के ग्रूप के पर शेर करो थैंक यू पर वाचिंग थैंक यू वेरी मच गाड़ ब्लेस यू